एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का दूरदर्शन समाचार में। H3N2 इन्फ्लूएंजा वायरस की रोकथाम के लिए भारत सरकार द्वारा एडवाइजरी जारी की गई है। इस वायरस को लेकर छत्तीसगढ़ में भी एहतियाती कदम उठाए जा रहे हैं। दुर्ग जिला चिकित्सालय के civil surgeon doctor Y K Sharma ने बताया कि H3N2 एक संक्रामक वायरस है और इसकी संभावित रोकथाम के लिए जिला अस्पताल में अलग से व्यवस्था की गई है।
इसके लिए अभी हमारे पास तो खैर ऐसी व्यवस्था है कि हम ऐसे कोई प्रकरण आएँगे तो उनको यहाँ पे हमारे पास अलग से रूम है, कमरा है, यहाँ उपलब्ध है, जहाँ हम उसके उपचार की व्यवस्था कर सकते हैं। और अभी इस प्रकार का कोई की शिकायत हमारे जिला अस्पताल में या इस ज़िले में अभी तक के नहीं है। जहाँ तक मेरी जानकारी में पूरे छत्तीसगढ़ में सिर्फ दो प्रकरण पॉजिटिव हुए हैं और इसकी जाँच भी जो विशेष तौर पर जो कोमार्बिड हैं, जो शुगर से या कैंसर से या हाई ब्लड प्रेशर से पीड़ित हैं और साथ में अगर सस्पेक्टेड है एच थ्री एन टू तो उसी की जाँच करानी है।
वहीं दुर्ग के मुख्य चिकित्सा और स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर जेपी मेश्राम ने बताया कि भारत सरकार द्वारा जारी एडवाइजरी के बाद जिले में भी सभी शासकीय और निजी अस्पतालों को अलर्ट कर दिया गया है। उन्होंने इस रोग के फैलने के कारण और उससे बचाव के संबंध में भी जानकारी दी।
देखिए, भारत सरकार के द्वारा एक एडवाइजरी जारी हुई है H three N two influenza virus के द्वारा। ये H three N two influenza virus जो होता है ना, इसके मरीज़ जो रहते हैं वो उन लोग को सेम जो इन्फ्लुएंजा के जो फीचर्स रहते हैं, इन्फ्लुएंजा के जैसे बुखार आना, सर्दी जुकाम, गले में खराश, सांस लेने में तकलीफ़, इन सब के जो फीचर्स रहते हैं वैसे ही रहते हैं। और ये सीजनल है, मतलब मौसमी है ये, तो इसलिए इनके लिए हमने एक एडवाइजरी वहाँ से आई थी, तो हमने अपने सभी लोगों को जारी कर दिया था।
आपको बता दें कि दिल्ली सहित कुछ राज्यों में H3N2 इन्फ्लूएंजा मरीजों के पाए जाने के बाद भारत सरकार ने इसकी रोकथाम के लिए एडवाइजरी जारी की है।